दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे तीन मई की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली दस मिनट में बीस करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। क्वेश्चन है, बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली युगल जोड़ी कौन सी बनी? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में कब होगा, जिसका उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी करेंगे? तो पहले क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी कि अक्टूबर 2023 में। दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, पति पत्नी के बीच सुलह की गुंजाइश न रहने पर सुप्रीम कोर्ट संविधान के किस अनुच्छेद के तहत तलाक को तुरंत मंजूरी दे सकता है? दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 142, यानी कि दोस्तों ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, आईपीएल का एक हज़ारवां मैच मुंबई इंडियंस और किस टीम के बीच खेला गया? दोस्तों तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जो एक हज़ारवां मैच है दोस्तों वो मुंबई इंडियंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला गया, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, त्रिशूल पुरम उत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा केरल राज्य में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आता है, एलआईसी का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए सिद्धार्थ मोहंती, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। देखिए, अगर आप लोग PDF Download करना चाहते हैं तो Only Top Study App को download करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिए, उसके बाद आप करंट अफेयर की PDF Download कर सकते हैं। और जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट मिल जाते हैं, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ की PDF है और इसको आप हमारी वेबसाइट, व्हाट्सअप नंबर या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से परचेज कर सकते हैं। बाकी क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। छठा क्वेश्चन आता है, वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप 2023 का विजेता कौन रहा?
तो छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा डींग लिरेन, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा। छठे क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन आता है, हाल ही में इन्फोसिस को पीछे छोड़ भारत की छठी सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आईटीसी, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट आता है, हाल ही में कहाँ फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन किया गया है? तो फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन दोस्तों किया गया है कहाँ पर? तो राइट आंसर रहेगा हैदराबाद में, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, हाल ही में यूरोप में रिफाइंड ईंधन का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता कौन बना है? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों आ, बिल्कुल सही दोस्तों अपना भारत, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, हाल ही में कौन मालदीव के तीस तीन दिवसीय दौरे पर गए हैं? देखिए अगर आप लोग इस सेशन को रेगुलर देखते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें, अपने भाई बहन दोस्त जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक इस वीडियो को शेयर कर दिया करें, क्योंकि केवल मात्र दोस्तों 10 मिनट की वीडियो में आपको सारे करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स मैं आपको रेगुलर बेसिस कवर कराता हूँ। तो दसवां क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वह हो जाएगा राजनाथ सिंह जी, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज अंजी खड़ कहाँ बनकर तैयार हुआ है? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? जम्मू कश्मीर, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह आता है, हाल ही में संतियागो पेना ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? दोस्तों संतियागो पेना ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पराग्वे, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आता है, हाल ही में साइंस ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक कहाँ हुई है? तो तेरहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लक्षद्वीप में दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में अंडमान और निकोबार कमान के सत्तरवें कमांडर इन चीफ का पदभार किसने संभाला? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा साजू बालकृष्ण, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा, ये आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन आता है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने का फैसला किसने किया है? तो पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? शरद पवार जी ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आता है, हाल ही में कलकत्ता उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? तो सोलहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा टी एस शिवगणनम, यानी कि ऑप्शन दोस्तों राइट आंसर रहेगा सी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है, भारत किस वर्ष से नागरिक उड्डयन में अंतर्राष्ट्रीय जलवायु कार्रवाई में शामिल होगा? तो सेवनटीन क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए 2027। तो ये आपको याद रखना है आ, इस क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 18 आता है, किस अमेरिकी कंपनी ने पहले रिपब्लिक बैंक के संसाधन खरीदे जिसके परिणाम स्वरूप तीसरा वित्तीय पतन हुआ? तो अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा JP Morgan Chase and company, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 19 आता है, समाज में एआई के बढ़ते खतरे के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए गूगल को किसने छोड़ा? तो 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जेफरी हिंटन, यानी कि दोस्तों राइट आंसर बी हो जाएगा 19वें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आता है, आसियान समुद्री अभ्यास 2023 हार्बर चरण में आज से शुरू हो रहा है, यह कार्यक्रम किस सैन्य बंदरगाह पर आयोजित कि, आ, किया जा रहा है? तो बीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चांगी नेवल बेस, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। तो ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात करते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है 2023 विश्व अस्थमा दिवस का विषय क्या था? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कल की वीडियो में बताया जाएगा, तब तक आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। शुरू दोस्तों यहाँ से आपका आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, भगवत गीता किस भाषा में लिखी गई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताइए, पाँच सेकंड का समय मिलता है। दोस्तों भगवत गीता किस भाषा में लिखी गई है? तो राइट आंसर रहेगा संस्कृत, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। और जो हमारा कल का दोस्तों होमवर्क का क्वेश्चन था वह था कि इमिग्रेंट अचीवमेंट अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर रहेगा नीली बेंदापुड़ी, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थी हमारी कंप्लीट वीडियो दोस्तों। इसकी PDF लेने के लिए Only Top Study App को डाउनलोड करके फाइव स्टार की रेटिंग करके करंट अफेयर PDF वाले सेक्शन में जाके आप PDF ले सकते हैं। बाकी जो 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की हमारी मास्टर PDF है दोस्तों, मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ की PDF है और इसमें सारे सब्जेक्ट आपको मिल जाते हैं। आप इस PDF को only top study dot com हमारी वेबसाइट या फिर eight double zero six zero one double six two six इस नंबर पे मैसेज करके ले सकते हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, डायरेक्टली लिंक पे क्लिक करके भी आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं। क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई वीडियो मिस ना हो। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में दोस्तों। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।